शब्दो के बान है, मुश्किल में मान है, गुजरात के रण में मचा घमासान है, जी हाँ गुजरात की चुनाव चौपाल में आपका स्वागत है। कुनबा है और उनका किसी का सप्ता पराने का मतलब है कि बादसा की आउलाद का बैठना यह अवरंग जेव राज उनको मुबारक दो तीन बार ऐसे भार्शन में इमोशनल हो जाएगे मोदी जी अमिता बच्चन से बेहतर एक्टिंग करते हैं नेताओं की यह लड़ाई तो अपनी जगह है लेकिन गुजरात के मददाता के मन में क्या चल रहा है इस बारे में जानने की शायद किसी को फुरसत ही नहीं है इसले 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 देवर्णिजिशन हो और नामत अंग्रों हो और टीस्टी अभी जो रिसेंट में हुआ उसके कारण उन लोगो फोड़ी मोंकी खाने पड़ी जो पाटिदार समा से समझोता हुआ है उसका आजसा गुजरा चुनाओं पर पड़ेगा और हो सकता है कि लगातार बिजेपी की वहां सरकार रहने के बाद इस बार कांग्रेस का में नज़र आ रही और मुझे लगता है कि तककर तो होगी कांग्रेस इस बार मां टककर देने की स्तिति में महाभरत के युद्ध के समय दितराफ में संजय से धर्मक्षेत्र कुरुक्षेत्र का हाल पूछा था उसका परणाम तो हम सब जानते हैं लेकिन गुजराट का चुनाबी युद्ध भी इस बार धर्मक्षेत्र बन गया है यहाँ कोई जन्यू दिखा रहा है तो कोई किसी के धर्म पर ही सवाल उठा रहा है दरसल राहूल गांधी के सौमनास मंदे दोरे में गैर हिंदू रजिस्टर में कथित तोर पर एंट्री होने के बाद कांगरेश ने राहूल का जन्यू दिखाते हुए खंठोक कर कहा कि वे जन्यू धारी हिंदू है कांगरेशी राजबबर ने तो यह भी कह दिया कि भाजपाद्यक्ष अमित शाह तो हिंदू ही नहीं है शायद लोगों को याद हो कि एक बात गुजरात में मुदी ने मुस्लिम तूपी पहनने से इंकार कर दिया था तब दे धर्मलप्यक्ष लोगों के निशाने पर आ गए थे अब जब जन्यू बारा प्रकरण सामने आया है तो ऐसा लग रहा है मानों उन धर्मलप्यक्ष ताकतों का ही जन्यू संसकार हो गया है खेर सबकी अपनी राजिंतिक सोच है वे ही जाने मगर चुनाबी मौसम में मददाताओं को नए पुराने बादों के उपहार दिल खोल कर दिये जाते हैं वादों की सजधच भी इतनी गजब की होती है कि सीधा सदा मददाता इभी वादों पर मर मिठता है तो फिर चलते चलते बादा तोड़ने ताओं की हकीकत भी जान ही लेते हैं वादों को रंगीन कागत में लपेट के ले जाया करो सजधच का जमाना है उपहार थोड़ा चमकाया करो नए वादों में अनेकों पुराने यदी शामिल हों बद्बू उडाने के लिए थोड़ा इतर लगाया करो बंपर जीत का नायाब नुस्का हुआ करते हैं वादे किसी विशेशग्य की मदद से नुस्का बनवाया करो सुनने में असंभाव से यदी लग रहे हों आपके वादे उन्हें आकणों की जादूगरी के साथ दिखाया करो अपने वादों से विरोधियों के वादे कटकर उड़ जाएं मांजे की तरह वादों पर सच का पालिश लगाया करो कहीं मांग न बेठे जनता तुमारे पुराने वादों का इसाब बस केवल चुनाओं के पूर्व ही अपने शेत्र में गाया करो गुजर चुनाओं पर हमारी यह प्रिफ्टुटी आपको कैसी लगी हमें जरूर बताईएगा और इसी तरह देखते और पढ़ते रहिए वेब दुनिया नमस्कार